गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, आज हम एस्केलमिन्थ्स जो है उसका क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, ठीक है, कि एस्केलमिन्थ को कौन-कौन सी क्लास में डिवाइड किया गया है, कैसे डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो जब हम इसके क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, एस्केलमिन्थ को जब हम क्लासीफाई करते हैं तो एक साइंटिस्ट का नाम आता है हाइमन। एक साइंटिस्ट का नाम है हाइमन, ठीक है। 1951 के अंदर हाइमन ने 1951 के अंदर एस्केलमिन्थ जो है उसको सेवन क्लासेस में डिवाइड किया। याद रखना, divided Aschelminths into seven classes, सात क्लास में उसने एस्केलमिन्थ को डिवाइड कर दिया, ठीक है। और वो सात क्लास के नाम हैं, एक क्लास थी रोटीफेरा, एक क्लास थी गैस्ट्रोट्राइका, ठीक है, एक क्लास थी उनकी थर्ड क्लास थी किनेरो हाइंका, किनोर हायंका, ठीक है। फोर्थ क्लास थी प्रियाप्यूलिडा, फोर्थ क्लास थी प्रियाप्यूलिडा, ठीक है, ये फोर्थ क्लास थी। फिफ्थ क्लास का नाम था निमेटोडा, और निमेटोडा का आपने नाम सुना होगा, ठीक है। सिक्स्थ क्लास थी एकेंथोसिफेला, ठीक है, और एक सेवन्थ क्लास थी निमेटोफोरा, ठीक है। ये सात क्लास उन्होंने डिवाइड की एस्केलमिन्थ में, लेकिन इनमें से जो मेन पांच क्लास हैं जिनको ज़्यादा स्टडी किया जाता है, और इन पांच में से भी जो सबसे बड़ी और जो सबसे इम्पोर्टेंट क्लास है वो निमेटोडा है, ठीक है। वैसे इनके अंदर पांच क्लास जो मेन है उसमें रोटीफेरा, गैस्ट्रोट्राइका, किनोरहायंका, ठीक है, एक ये निमेटोडा और एक निमेटोफोरा। ये पाँच क्लास को स्टडी किया जाता है इसके अंदर, ठीक है। और वो भी उनके digestive system, excretory system, reproductive system, reproduction, development कैसे होता है उसके बेस पे इनको स्टडी किया जाता है, ठीक है। अब इन सभी क्लास में से जो सबसे इम्पोर्टेंट क्लास है और जिसको सबसे ज़्यादा जो मेन क्लास है इसकी वो है निमेटोडा। और जनरली हम एस्केलमिंथ के अंदर जो निमेटोडा के करेक्टरिस्टिक्स हैं उन्हीं को स्टडी करते हैं। निमेटोडा जो क्लास उन्होंने बनाई उसी के करेक्टरिस्टिक्स जो हम हैं वो एस्केहलमिंथ के अंदर स्टडी करते हैं, ठीक है। निमेटोडा के बाद में जो दूसरी क्लास है, ठीक है, वो है रोटीफेरा, ठीक है बेटा। तो ये सात क्लास हैं, इस सात क्लास में से हमें मेन जो पांच ही क्लास हैं इसके अंदर, और पांच में से जो सबसे बड़ी क्लास है वो निमेटोडा है। और इस निमेटोडा के करेक्टरिस्टिक ही हम एस्केलमिंथ के अंदर स्टडी करते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद एक क्लास और है रोटीफेरा, ये भी कॉमन क्लास है और इसको भी हम स्टडी करते हैं अच्छे से। दूसरा इसके बाद बेटा कुछ साइंटिस्ट और हुए और उन्होंने जो हाइमन ने जो सेवन क्लासेस बनाई थी उन्होंने उनको फाइलम में कन्वर्ट कर दिया और जो एस्केलमिंथ है उसको सुपर फाइलम बना दिया उन्होंने। तो साइंटिस्ट थे स्टोरर एंड यूजिंगर, ये साइंटिस्ट थे यूजिंगर एंड स्टोरर 1971 के अंदर, 1971 के अंदर इन्होंने जो सेवन क्लासेज बनाई थी उन्होंने क्या बना दिया, उनके पांच फाइलम बना दिए और एस्केहलमिंथ को सुपर फाइलम बना दिया, ठीक है। Raised classes into separate phyla under Aschelminth as super phylum.
Aschelminths as super phylum, ठीक है। उन्होंने सुपर जो एस्केलमिन्थ था उसको तो सुपर फाइलम बना दिया, और जो क्लासेस बनाई थी इनको उन्होंने फाइलम बना दिया, उनको फाइलम में कन्वर्ट कर दिया उन्होंने। तो फाइलम में नाम वही रहेंगे, जो पांच जो पांच क्लास जो इम्पोर्टेंट है वही हमने पढ़नी है, और उन्हीं को उन्होंने जैसे पांच फाइलम बना दिए, phylum Nematoda, phylum Rotifera, Gastrotricha, Kinorhyncha और निमेटोफोरा, ये पांच उन्होंने फाइलम बना दिए इनको, ठीक है। अब आगे हम जो इनकी क्लास या जो फाइलम पढ़ेंगे वो देखेंगे हम कि किस का क्लासिफिकेशन फॉलो करते हैं। अगर हम हाइमन का क्लासिफिकेशन फॉलो करते हैं तब तो हम इनको निमेटोडा, रोटिफेरा को क्लास कंसीडर करेंगे, और अगर हम स्टोरर और यूजिंगर का क्लासिफिकेशन फॉलो करते हैं तब हम इनको फाइलम जो है वो कंसीडर करेंगे, ठीक है। तो अब कुछ जो इम्पोर्टेंट क्लासेज हैं या जो ये फाइलम हैं, इनको, इनके जो बेसिक्स है, जो करेक्टरिस्टिक्स हैं वो हम कंपेयर कर लेते हैं, ठीक है। ठीक है, तो एस्केलमिन्थ हमें अगर उसे सुपर फाइलम कंसिडर करते हैं, ठीक है, तो हम इन सबको रोटिफेरा, गैस्ट्रोट्राइका और किनोरहाइंका को फाइलम कंसिडर करेंगे। और अगर हम इस एस्केलमिन्थ को फाइलम कंसिडर करते हैं तो फिर हम इनको रोटिफेरा, गैस्ट्रोट्राइका और इनको क्लास कंसिडर करेंगे, ठीक है। वो देखते हैं हम कि हम किसका क्लासिफिकेशन फॉलो कर रहे हैं। तो क्लासिफिकेशन चाहे जिसका भी है, लेकिन इनके जो जनरल करेक्टर हैं, बेसिक करेक्टर हैं, वो सब सबके अपने चाहे क्लास हो चाहे फाइलम हो, ठीक है, वो जनरल करेक्टर इनके वही रहेंगे, चाहे उन्हें क्लास कंसिडर करें चाहे उन्हें फाइलम कंसिडर करें, ठीक है। तो रोटिफेरा सबसे पहले अगर हम इसका फीचर देखें तो ये मोस्टली फ्रेश वाटर में रहते हैं, ठीक है। कुछ एक हैं जो मैराइन वाटर में भी हैं, लेकिन मोस्टली कैसे हैं, फ्रेश वाटर के अंदर रहते हैं। रोटिफेरा किसके अंदर मिलेंगे, फ्रेश वाटर में, ठीक है। गैस्ट्रोट्राइका मैराइन और फ्रेश वाटर दोनों में है, ठीक है, both marine and fresh water, ठीक है, मैराइन भी है और फ्रेश वाटर में भी रहते हैं। तो किनौर हायंका जो है एक्सक्लूसिवली मैराइन है, इसमें कोई स्पीसीज फ्रेश वाटर के अंदर नहीं है, ठीक है। निमेटोडा जो है वो एक्वेटिक भी हैं और टेरेस्ट्रियल भी हैं, ठीक है। एक्वेटिक के अंदर वो फ्रेश वाटर के अंदर है, ठीक है, एक्वेटिक और टेरेस्ट्रियल है, ठीक है। और टेरेस्ट्रियल में वो डैम्प सॉइल जो है उसके अंदर मिलते हैं, एक्वेट टेरेस्ट्रियल के अंदर वो डैम्प सॉइल के अंदर मिलते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो निमेटोफोरा है एक्वेटिक है, फ्रेश वाटर भी है और डैम्प सॉइल के अंदर भी है, ठीक है। या एक्वेटिक भी है, ठीक है, और एक्वेटिक जो है वो फ्रेश वाटर के अंदर है, फ्रेश वाटर, ठीक है, और डैम्प सॉइल, टेरेस्ट्रियल में वो डैम्प सॉइल में मिलते हैं, ठीक है। ये तो बात हुई इनके हैबिटेट की। अब जो इनकी सरफेस लेयर है, बॉडी वॉल जो है, ठीक है, उस पर क्यूटिकल है या नहीं है, क्यूटिकल के साथ में और कौन-कौन सी लेयर उसमें प्रेजेंट है, वो हमें देखना है, ठीक है। तो रोटीफेरा के अंदर क्यूटिकल है, क्यूटिकल जो है वो प्लेट की बनी है, छोटे-छोटे क्यूटिकल के क्या हैं, प्लेट्स हैं, फॉर्म ऑफ प्लेट्स, ठीक है। और उन प्लेट्स को फिर हम क्या बोल देते हैं, और ये पूरी को जो क्यूटिकल है उन प्लेट की वजह से उसे क्या बोल देते हैं हम, लोरिका बोल देते हैं उसको, ठीक है। क्या बोलते हैं उसे हम, लोरिका, ये उसे हम लोरिका बोल देते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्यूटिकल है लेकिन क्यूटिकल कैसी है, स्पाइनी है, ठीक है। यहाँ पर भी क्यूटिकल है और वो स्पाइनी है। यहाँ पर क्यूटिकल है, उसके साथ साथ में सिंसिटियल एपिडर्मिस है, ठीक है, और मसल लेयर है, वहाँ पर मसल की एक लेयर है, ठीक है। और नीमेटोफोरा के अंदर क्यूटिकल है और हाईली थिक है, क्यूटिकल is highly thick, ठीक है, ठीक है। मसल की लेयर भी इन सब के पास होगी, कहीं पर लॉन्गिट्यूडनल होगी, कहीं पर लॉन्गिट्यूडनल और कर्व्ड दोनों होंगी, ठीक है। मसल लेयर सबके पास प्रेजेंट होगी। इसके बाद हम इनके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की बात करते हैं। तो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जो है रोटीफेरा के अंदर कैसा है? कंप्लीट है, ठीक है। और डाइजेस्टिव सिस्टम सभी के अंदर कैसा मिलेगा? कंप्लीट मिलेगा, ठीक है। सब क्लासेज या जो फाइलम है एस्केलमिन्थ की, सबके अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट है, ठीक है। और एक फाइलम या एक क्लास जो है निमेटोफोरा, जिसके अंदर वेस्टिजियल है एडल्ट्स के अंदर, मतलब वहाँ है लेकिन वो फंक्शनल नहीं है, ठीक है, वेस्टिजियल डाइजेस्टिव सिस्टम है। इसके बाद नेक्स्ट एक्सक्रीटरी ऑर्गन की बात करें हम कि एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या है यहाँ, तो एक्सक्रीटरी ऑर्गन जो रोटीफेरा है उसके अंदर तो प्रोटोनेफ्रीडिया, प्रोटोनेफ्रीडिया है, ठीक है। गैस्ट्रोट्राइका है, इसके अंदर भी क्या है, प्रोटोनेफ्रीडिया है, एक्सक्रीटरी ऑर्गन, ठीक है। और जो किनोरहाइंका है उसके अंदर नहीं है, एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं है, वहाँ पर लैक है। निमेट, निमेटोडा के अंदर जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन है पर ग्लैंड सेल्स हैं या फिर हम उनको कैनाल्स बोलते हैं, ठीक है। और जो निमेटोफोरा है उसके पास एब्सेंट है एक्सक्रीटरी ऑर्गन। रोटीफेरा यूनिसेक्सुअल है, गैस्ट्रोट्राइका ये भी यूनिसेक्सुअल है, ये भी यूनिसेक्सुअल है, किनोरहाइंका, ठीक है। और ये जितने भी हैं सब के सब कैसे हैं, यूनिसेक्सुअल ही हैं, ठीक है। सेक्सेस की अगर हम बात करें तो ये सब के सब कैसे हैं, यूनिसेक्सुअल हैं, मेल फीमेल यहाँ पर अलग-अलग हैं और सभी सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म जो है वो शो करते हैं, ठीक है। लेकिन रोटीफेरा जो है वो पार्थेनोजेनेसिस भी शो करती है, शो पार्थेनोजेनेसिस, ठीक है। रोटीफेरा पार्थेनोजेनेसिस शो करता है। गैस्ट्रोट्राइका है वो भी पार्थेनोजेनेसिस शो करते हैं, ठीक है, बाकी इनके अंदर पार्थेनोजेनेसिस नहीं है। और डेवलपमेंट इन सब के अंदर कहीं डायरेक्ट है, कहीं पर इनडायरेक्ट है, ठीक है। ये तो थे कुछ सिंपल मेन मेन जो इम्पोर्टेंट फीचर्स हैं जो इनके रोटीफेरा, गैस्ट्रोट्राइका, किनोरहाइंका के अंदर हम स्टडी करते हैं, देखते हैं। ये तो कुछ बेसिक सा क्लासिफिकेशन है, ठीक है। और इसके बाद इनके एग्जाम्पल देखते हैं कि रोटीफेरा में कौन-कौन से एग्जाम्पल आते हैं, कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म यहाँ पर है। कुछ एक एग्जाम्पल यहाँ हम देख लेते हैं। तो जैसे एग्जाम्पल है एक ऑर्गेनिज्म फिलोडीना, रोटेरिया, ठीक है, और गैस्ट्रोट्राइका है उसके अंदर एग्जाम्पल जैसे केनो टोनो केनो तो टाइका के अंदर केटोनोटस एग्जाम्पल जैसे, और किनोर हाइका के अंदर एग्जाम्पल जैसे इकाइनोडेरिस, और निमेटोडा के अंदर बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जैसे एस्केरिस, वुचेरेरिया, ट्राइकिनेला, ठीक है, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं निमेटोडा। और निमेटोडा ही मेन फाइलम या क्लास है एस्केलमिन्थ के अंदर। और ये एक है नेक्टोनेमा, इसमें अगर हम जाकर एग्जाम्पल देखें निमेटोफोरा के अंदर तो नेक्टोनेमा ये एग्जाम्पल है कुछ, ठीक है। तो ये तो कुछ जनरल सी बात थी क्लासिफिकेशन की। इसके बाद जो एस्केहेलमिन्थ्स हैं हम उसके कुछ ऑर्गेनिजम्स जो हैं उनके बारे में भी स्टडी करेंगे। लेकिन उससे पहले निमेटोडा जो है, जो मेन क्लास है या मेन फाइलम है, ठीक है, उसके कुछ ग्रुप हैं। निमेटोडा को आगे फर्दर दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है। वो दो ग्रुप कौन से हैं और किस बेस पे उनको डिवाइड किया है ये हम और पढ़ते हैं इसके अंदर, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। हम निमेटोडा जो मेन फाइलम या मेन क्लास है एस्केलमिन्थ की, उसको आगे फर्दर स्टडी करते हैं। और निमेटोडा को आगे दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है। निमेटोड्स को या निमेटोडा जो फाइलम है या क्लास जो है उसको दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है। और दो ग्रुप उनके कौन से बनाए हैं, एफेजमीडा, ठीक है, और एक है फेजमीडा।
एफेजमिडा और फेजमिडा, ठीक है। ये दो क्लासेस हमने, या हम कहें कि दो ग्रुप जो हैं वो निमेटोड के हमने डिवाइड कर दिए हैं। तो इन दो ग्रुप को हम क्लास भी बोल सकते हैं। अगर हम निमेटोड को फाइलम कंसीडर करेंगे तो ये दो क्लास होंगे उसकी, और अगर हम निमेटोड को क्लास कंसीडर करें तो ये दो क्या होंगी, सब क्लास होंगी उसकी, ठीक है। अब ये जो ग्रुप डिवाइड किया गया है वो किस बेस पे डिवाइड किया गया है, फेजमिड प्रेजेंट है या एब्सेंट है, उसके बेस पे हमने निमेटोड्स की दो क्लास जो है या दो सब क्लास जो है वो बना दी है। अब एक वर्ड यहाँ पर आता है एफेजमिड जो है उसमें क्या नहीं होता है, phasmids are absent, phasmids are absent. और यहाँ पर क्या होगा, फेजमिड्स आर प्रेजेंट, ठीक है, यहाँ पर फेजमिड प्रेजेंट होगा। अब एक चीज़ आपको देखनी कि फेजमिड क्या होता है, फेजमिड क्या होता है, जो वर्ड हमारे पास आया है ये हम पहले भी लिखा था हमने, फेजमिड क्या होता है। फेजमिड कॉडल सेंसरी ऑर्गन्स को बोलते हैं। फेजमिड किसको बोलते हैं हम, कॉडल सेंसरी ऑर्गन। कॉडल जो पार्ट है, टेल जो पार्ट है उसका, जहाँ टेल है वहाँ पर सेंसरी ऑर्गन्स हैं स्पेशल, जिनको फेजमिड बोला जाता है, ठीक। और वो फेजमिड प्रेजेंट हैं या एब्सेंट हैं, उसके बेस पे दो ग्रुप बनाए हैं, एफेजमिडा और फेजमिडा, ठीक है। तो फेजमिड क्या है, कॉडल सेंसरी ऑर्गन है। कॉडल मीन्स टेल होता है, ठीक है। टेल का जो रीजन है, टेल वाला जो पार्ट है वहाँ पर सेंसरी ऑर्गन प्रेजेंट है या एब्सेंट है, उसके बेस पे दो क्लास हमने बनाई है निमेटोडा की, या दो सब क्लास बोल सकते हैं उनको, ठीक है। तो फेजमिडा में, एफेजमिडा में आपको याद रखना है फेजमिड्स आर एब्सेंट, और फेजमिडा जो क्लास है या सब क्लास जो है उसमें फेजमिड्स आर प्रेजेंट, ठीक है। और दूसरा यहाँ पर amphids of various types, of various types rarely pore like, अलग अलग टाइप के होंगे लेकिन पोर लाइक नहीं होंगे। ये बहुत कम चांसेज हैं कि ये एम्फिड्स जो हैं पोर लाइक हों, ठीक है। अब फिर से वही एक वर्ड आ गया है कि ये एम्फिड्स क्या होता है, लेकिन यहाँ पर जो फेजमिडा है उसके अंदर जो एम्फिड्स हैं वो पोर लाइक हैं, amphids are pore like, pore की तरह से एम्फिड्स हैं। एम्फिड क्या होता है, फिर वही एक बात, और एम्फिड्स जो होते हैं वो होते हैं एंटीरियर सेंस ऑर्गन, ठीक है, एम्फिड्स। एम्फिड्स क्या है? एंटीरियर सेंस ऑर्गन। और एंटीरियर सेंस ऑर्गन जो माउथ की तरफ वाला पार्ट है वो कौन सा एंटीरियर पार्ट है। और एंटीरियर रीजन पे सेंस ऑर्गन है या नहीं है और किस टाइप के हैं उसको हम बोलते हैं एम्फिड। ठीक है, तो यहाँ पर एम्फिड, एम्फिड जो है एक, एक ग्रुप में पोर लाइक हैं और एक ग्रुप में कई टाइप के हैं और रेयरली वो पोर लाइक होते हैं एफेजमिडा के अंदर। ठीक है, एफेजमिडा में नो एक्सक्रीटरी सिस्टम, कोई एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं होता है, नो एक्सक्रीटरी सिस्टम। और फेजमिडा के अंदर excretory system developed, excretory system developed. ठीक है, दूसरा एफेजमिडा के अंदर कॉडल एडेसिव ग्लैंड्स प्रेजेंट होती हैं, कॉडल एडेसिव ग्लैंड्स प्रेजेंट होती हैं और फेजमिडा में कॉडल एडेसिव ग्लैंड नहीं होती है, नो कॉडल एडेसिव ग्लैंड्स। ठीक है, एडेसिव ग्लैंड्स वो ग्लैंड्स हैं जो बॉडी के, इनकी बॉडी के अंदर, ठीक है, तो कॉडल एडेसिव ग्लैंड प्रेजेंट है या एब्सेंट है, उसके फेजमिडा में प्रेजेंट है कॉडल एडेसिव ग्लैंड और फेजमिडा के अंदर एब्सेंट है। इनके कुछ एग्जाम्पल जो है वो देखते हैं हम। इस एफेजमिडा के अंदर ऑर्गेनिज्म है ट्राइकिनेला, ठीक है, जिसको ट्राइकिना वॉर्म बोला जाता है, जिसको ट्राइकिना वॉर्म बोला जाता है। एक है ट्राइक्यूरिस, क्या है एक ट्राइक्यूरिस, जिसको विप वॉर्म बोला जाता है। ठीक है, और इधर जो फेजमिडा है उसके अंदर एग्जाम्पल एस्केरिस, एनसाइलोस्टोमा, एंटीरोबियस और वुचेरेरिया, ठीक है। ये कुछ एग्जाम्पल है यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद बेटा जो कुछ एक और फीचर्स हैं जो इस एडवांस फीचर हैं या जो यूनिक फीचर हैं इस एस्केलमिंथ के, वो हम देखते हैं। यूनिक फीचर्स, यूनिक फीचर की अगर हम बात करें तो एस्केलमिंथ के अंदर सिंसिटियल क्या है, एपिडर्मिस है, ठीक है। दूसरा मसल लेयर है, muscle layer consist of longitudinal fibers only, longitudinal muscle fibers only, ठीक है। सिंसिटियल एपिडर्मिस है, मसल लेयर है, लेकिन मसल लेयर में लॉन्गिट्यूडनल मसल फाइबर है वहाँ पर। और एक थर्ड जो यूनिक फीचर है वो क्या है कि यहाँ सूडोसिलोम है, सूडो सिलोम आ गया है। अब तक सिलोम एब्सेंट था लेकिन अब यहाँ पर सूडोसिलोम जो है वो आ गया है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक है उसमें हम देखते हैं कि कुछ पैरासिटिक जो एस्केलमिंथ हैं, निमेटोड्स हैं, उसका जो डिस्क्रिप्शन है, ब्रीफ डिस्क्रिप्शन जो है वो हम स्टडी करते हैं, ठीक है। तो हम कुछ एक जो पैरासिटिक एस्केलमिंथ हैं उनका डिस्क्रिप्शन करते हैं, ठीक है। कौन-कौन से पैरासिटिक, कॉमन जो पैरासिटिक एस्केलमिंथ हैं उसमें सबसे पहले एक नाम आता है एस्केरिस लम्ब्रिकोइड्स का, ठीक है। और एस्केरिस लम्ब्रिकोइड को हम जायंट इंटेस्टाइनल राउंड वॉर्म भी बोलते हैं, बड़ा इंटेस्टाइनल ये राउंड वॉर्म है, ठीक है। तो एस्केरिस लम्ब्रिकोइड जो है वो ह्यूमन बीइंग की जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसके अंदर एंडोपैरासाइट है, endoparasite of small intestine of human beings, ठीक है। एस्केरिस के अंदर सेकेंडरी होस्ट नहीं है, कोई भी सेकेंडरी होस्ट इसके अंदर नहीं है, और सेकेंडरी होस्ट नहीं है तो ये कैसा है, मोनोजेनेटिक है, ठीक है। कैसा है ये, मोनोजेनेटिक है, जिसमें सिर्फ एक ही होस्ट हो उसे हम बोलते हैं मोनोजेनेटिक पैरासाइट। दूसरा, मेल जो है इसमें शॉर्टर है और नैरोवर होता है, छोटा होता है, थोड़ा कर्व्ड भी है, ठीक है, नैरो होता है फीमेल के कंपैरिजन में। मेल का जो साइज है वो यहाँ ट्वेंटी टू थर्टी सेंटीमीटर तक होता है, ठीक है। और फीमेल जो है वो लॉन्गर है और ब्रॉडर है देन मेल, बड़ी होगी और इसके कंपैरिजन में, मेल के कंपैरिजन में ब्रॉड होगी। इसका साइज जो है वो बीस से और चालीस सेंटीमीटर तक होता है, फीमेल का जो साइज है वो 20 से 40 सेंटीमीटर है और मेल का जो साइज है वो 20 से 30 सेंटीमीटर तक होता है, ठीक है। और सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म शो करते हैं ये, ठीक है। और सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म मतलब जिसमें हम मॉर्फोलॉजिकली बाहर से देख के मेल और फीमेल को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, ये बता सकते हैं कि मेल कौन है फीमेल कौन है, ठीक है। और एस्केरिस जो है वो एस्केरियासिस डिजीज कॉज करता है, ये डिजीज कॉज करता है जिसको हम बोलते हैं एस्केरियासिस। और मोस्टली जो चिल्ड्रंस होते हैं उनके अंदर ये ज़्यादा डिजीज कॉज करते हैं, ठीक है। तो ये मेल एस्केरिस है और ये फीमेल एस्केरिस है। तो इधर इनका माउथ पार्ट है, एक्सक्रीटरी पोर है यहाँ पर, ये फीमेल जेनिटल पोर अपर्चर है जिसके थ्रू इनके अंदर रिप्रोडक्शन होगा, ठीक है। और ये मेल के पास पेनाइल सिटे होगा जो ये कोपुलेटरी ऑर्गन का की तरह काम करेगा, जिससे अपनी ये गैमेट्स को जो है फीमेल बॉडी के अंदर डिस्चार्ज करेगा, ठीक है। ये पेनाइल सिटे है और इधर क्लोइका है, यहाँ पर एनस नहीं है, यहाँ पर क्या है, क्लोइका होता है, ठीक है। और क्लोइका जिसमें यूरिनरी और जो जेनिटल ओपनिंग है वो दोनों एक जगह पर होती है और फिर एक सिंगल ओपनिंग जो है वो बाहर बॉडी से ओपन होती है, या एनस है, ठीक है। और ये पूरा एस्केरिस लम्ब्रिकॉइड दोनों आपको इसमें डायग्राम में दिख रहे हैं। मेल छोटा है, थोड़ा कर्व्ड है, और फीमेल जो है वो लंबी है और बड़ी है, लंबी है और सीधी है, ठीक है। फिर दूसरा एक पैरासिटिक एस्केलमिंथ है एनसाइलोस्टोमा डुडेनल। एनसाइलोस्टोमा डुडेनल को हम हुकवोम भी बोलते हैं, ठीक है। और ये भी एंडोपैरासाइट है ह्यूमन बीइंग की स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। ये भी मोनोजेनेटिक है, इसके अंदर कोई सेकेंडरी होस्ट नहीं होता है, सिर्फ ह्यूमन बीइंग जो है वही इसका होस्ट है। प्राइमरी होस्ट जो है वो ह्यूमन बीइंग है, सेकेंडरी होस्ट नहीं है यहाँ पर, ठीक है। बॉडी जो है इसकी है स्मॉल है, सिलेंड्रिकल है, एंटीरियर एंड जो है वो कर्व्ड है, थोड़ा सा कर्व्ड है तभी इन्हें हम क्या बोलते हैं, हुक वॉर्म बोलते हैं। एंटीरियर एंड इनके कर्व्ड होंगे, इसीलिए इनको हुक वॉर्म बोला जाता है, ठीक है। मेल जो है उसकी लंबाई 8 से 11 एम एम लॉन्ग होती है, जो फीमेल जो है उसकी जो लंबाई है वो 10 से 13 मतलब 10 टू 13 एम एम लॉन्ग होगी। मेल जो है वो eight to ten, eight to eleven M M long होगा, ठीक है। और एनसाइलोस्टोमा ड्यूडेनल जो है ह्यूमन बीइंग के अंदर एक डिजीज़ कॉज करता है और उस डिजीज़ का नाम है एनसाइलोस्टोमियासिस, ठीक है, एनसाइलोस्टोमियासिस। तो ये डायग्राम है, ये मेल ऑर्गेनिज्म है, मेल एनसाइलोस्टोमा है और ये फीमेल एनसाइलोस्टोमा है, ठीक है। इधर ये इनका इंटीरियर है, इंटीरियर पार्ट जिसमें माउथ है, ठीक है। मेल के पास में ये पिनाइल सेटे होंगे जिससे ये अपने गैमेट्स को फीमेल बॉडी में ट्रांसफ़र करता है। और ये जो हिस्सा है इसको हम क्या बोलते हैं, कोपुलेटरी बुरसा, जो कोपुलेशन में हेल्प करेगा, ठीक है। ये फीमेल है और फीमेल लॉन्ग होती है मेल से, ठीक है।
नेक्स्ट जो एस्केलमिंथ है, पैरासिटिक एस्केलमिंथ, उसमें आता है एंट्रोबियस वर्मिकुलरिस। और एंट्रोबियस वर्मिकुलरिस का जो दूसरा नाम है, लोकल नेम है, वो है पिनवॉर्म। पिनवॉर्म बोलते हैं इसको, छोट, ठीक है। और ये जो एंट्रोबियस वर्मिकुलरिस है, ये ह्यूमन बीइंग की जो लार्ज इंटेस्टाइन है उसके अंदर एंडोपैरासाइट है, endoparasite of human large intestine, ठीक है। मेल जो है वो three to five M M long है और जो फीमेल है वो eight to thirteen M M long होती है। ये मेल और ये होता है फीमेल, ठीक है। ये भी सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म शो करते हैं और एक डिजीज़ कोज करते हैं जिसको हम बोलते हैं एंट्रोबियासिस। कॉमनली ये चिल्ड्रन के अंदर, ठीक है, कॉमन होते हैं। छोटे बच्चे जो होते हैं उनके अंदर ये कॉमन होते हैं। जो ज़्यादा मीठा खाते हैं शुरुआत में छोटे बच्चे, उनके अंदर ज़्यादातर ये देखने को मिलते हैं, ठीक है। और बाई, अ, सोइल या नाखून से, उंगलियों से, नाखून के अंदर इनके सिस्ट हैं वो फंस जाते हैं, ठीक है। और जब उन्हीं हाथों से खाना खाते हैं तो ये बॉडी के अंदर एंटर कर जाते हैं, ठीक है। तो ये फीमेल है और ये मेल एंट्रोबियस है, ठीक है। इनकी स्ट्रक्चर इधर मेल पे वही पेना-, पिनाइल सेटे होंगे, एक क्लोइका है और ये एक और स्ट्रक्चर यहाँ प्रेजेंट होती है जिसको हम सिफेलिक एले बोलते हैं, ठीक है। दोनों पे प्रेजेंट होंगे मेल और फीमेल के ऊपर। फीमेल जेनिटल पोर भी इनके, यहाँ ये फीमेल जेनिटल पोर है, ठीक है। और कॉमनली ये चिल्ड्रन जो होते हैं, बच्चे, छोटे बच्चे जो होते हैं उनके अंदर ज़्यादा मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो ऑर्गेनिज्म है वह है वुचेरेरिया, जिसको हम फिलेरियल वॉर्म बोलते हैं। फिलेरियल वॉर्म जो है वो लिम्फेटिक वेसल और लिम्फ नोड जो है ह्यूमन बीइंग की, उनके अंदर एंडोपैरासाइट है। Endoparasite in the lymphatic vessel and lymph nodes of human being. Thread like और सिलेंड्रिकल ऑर्गेनिज्म है, पॉइंटेड एंड है इसके, ठीक है। और ये जो है डाइजेनेटिक है। कैसा है ये? डाइजेनेटिक है। इसमें दो होस्ट होते हैं, एक मैन है जो प्राइमरी होस्ट है और एक एडीज मॉस्किटो है जो सेकेंडरी होस्ट है इसका, ठीक है। इसके बाद ये जो वुचेरेरिया है ये बॉडी में एंटर करने के बाद में जो लिम्फेटिक वेसल्स हैं, लिम्फ नोड हैं, वहाँ जाकर ये डिवाइड करता है और अपने नंबर को बढ़ा लेता है बहुत ज़्यादा। और इसके ज़्यादा नंबर के होने की वजह से जो लिम्फेटिक वेसल्स हैं, ठीक है, या जो लिम्फ का जो पैसेज है वो क्या हो जाता है, ब्लॉक हो जाता है और लिम्फ नोड और लिम्फेटिक वेसल जो है वहाँ पर लिम्फ इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाता है। और जब लिम्फ इकट्ठा हो जाता है बहुत सारा, तो बॉडी के कुछ पार्ट्स हैं जो लोअर बॉडी पार्ट्स हैं, जैसे, अम, स्क्रोटम है, लोअर लिम्स हैं, ठीक है, उनके अंदर बहुत ज़्यादा लिम्फ इकट्ठा होने से उसमें स्वेलिंग आ जाती है और वो काफ़ी बड़े साइज के बन जाते हैं, ठीक है। और अपीयरेंस ऐसी हो जाती है उन लिम्स की जैसे हाथी के पैर हो, जैसे बड़े-बड़े मोटे हाथी के पैर हो, उसी तरह से इस डिजीज़ में भी जो पेशेंट है उसके लिम्स जो हैं वो बन जाते हैं। ऐसे स्क्रोटम में वो काफ़ी बड़े साइज का बन जाता है, लिम्स जो है काफ़ी मोटे हो जाते हैं हाथी के पैर की तरह, इसीलिए इसको एलिफेंटियासिस बोलते हैं या एलिफेंट्स फुट भी इसको बोला जाता है। दूसरा नाम है इसका फिलेरियासिस डिजीज, ठीक है। तो ये, उम, ब्लॉक कर देता है, accumulation of these worms block the lymphatic system and cause inflammation of lymph nodes. Lymph node में इन्फ्लामेशन आ जाता है जिससे लोअर लिम्स जो हैं जैसे लेग्स हैं, स्क्रोटम है, ठीक है, फुट है, वो एनलार्ज हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं या उनमें स्वेलिंग आ जाती है, ठीक है। और ये इसमें मेल ऑर्गेनिज्म है, ये फीमेल ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। वही पेनाइल सेटे, कॉडल एले यहाँ पर है, लेकिन फीमेल के पास यहाँ कॉडल एले नहीं है, ठीक है। क्लोएका यहाँ प्रेजेंट है, इधर माउथ होगा, ये जेनिटल पोर है, ठीक है। ये पूरी स्ट्रक्चर जो है ये वुचेरेरिया मेल और फीमेल की है। वुचेरेरिया की जो कॉमन स्पीसीज है उसमें है वुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टी और एक है वुचेरेरिया मैलेई। वुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टी और वुचेरेरिया मैलेई, ठीक है। ये ऑर्गेनिज्म है कुछ एक एस्केलमिंथ, पैरासिटिक एस्केलमिंथ, ठीक है। तो अब हम ये हमारा जो फाइलम है एस्केलमिंथ वो यहाँ कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट टाइम हम जो नया फाइलम है एनेलिडा उसको पढ़ेंगे। Thank you.